तो स्वागत है आपका आपके अपने channel Maths by Avnish Sir में। और आज हम पढ़ेंगे पर्यावरण से जुड़ा एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक। टॉपिक का नाम है फ्रेंड्स गतिविधियाँ एवं प्रयोगात्मक कार्य। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते हैं कि पर्यावरण शिक्षण अध्ययन में सबसे इम्पोर्टेंट जो होती हैं वो गतिविधियाँ होती हैं और या प्रयोगात्मक कार्य होते हैं, क्योंकि पर्यावरण की शिक्षा में बच्चा अंत्यक्रिया करता है अपने आ, समाज से, अपने पर्यावरण से, अपने आसपास की चीज़ों से। तो गतिविधियाँ और प्रयोगात्मक कार्य बहुत अधिक इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। तो फिर इस टॉपिक से क्वेश्चन भी बहुत पूछे जाते हैं। अक्सर CTET में तो बहुत क्वेश्चन इससे आते हैं और UPTET में भी क्वेश्चन आते हैं इससे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे कि नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें और आपको वीडियोस के बारे में पता लगता रहे। ठीक है, तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। हम पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। एक विद्यालय ने राजस्थान के लिए कक्षा पाँच के बच्चों के शैक्षण शैक्षिक भ्रमण की योजना बनाई। भ्रमण के दौरान बच्चों से आपकी क्या अपेक्षाएँ रहेंगी? CTET जून 2011 में आया हुआ क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो ऑप्शन देखते हैं कि शैक्षिक भ्रमण के दौरान बच्चों से क्या अपेक्षाएँ रहती हैं। तो पहला ऑप्शन है, यदि उनके कोई प्रश्न हो तो उन्हें दर्ज कर लेना चाहिए। चीज़ों के बारे में बिना कोई प्रश्न पूछे सभी का अवलोकन करना चाहिए। उन्हें आनंद उठाना चाहिए। उन्हें ध्यान से अवलोकन करना चाहिए। टिप्पणियां दर्ज करनी चाहिए और बाकी बच्चों तथा शिक्षक के साथ अपने अवलोकनों को बांटना चाहिए। तो जैसा कि आपको लग रहा है कि सभी को आंसर मुझे पता है कि फोर्थ दिमाग में आएगा ही आएगा, क्योंकि ये ज़्यादा इलेबोरेट करके है और ज़्यादा इसमें चीज़ों को समझाया गया है। तो और ये पॉजिटिव भी लग रहा है कि ध्यान से अवलोकन करना चाहिए, तो पॉजिटिव बात है, देखना चाहिए, टिप्पणियां दर्ज करनी चाहिए बिल्कुल, और बाकी बच्चों तथा शिक्षक के साथ अपने अवलोकनों को, यानी आपने क्या चीज़ देखी, क्या महसूस किया, ठीक है, वो अवलोकनों को बांटना चाहिए, शेयर करना चाहिए। तो ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी, बच्चों को विभिन्न प्रकार के ईंधन से परिचित कराने के लिए शिक्षक, पहला ऑप्शन, कक्षा में कुछ ईंधनों के नमूने दिखा सकता है, एक लघु फिल्म दिखाने के साथ खाना पकाने के लिए इस्तेमाल होने वाले संभावित ईंधन के प्रकारों पर बच्चों के साथ चर्चा कर सकता है, चार्ट पर ईंधनों के चित्र प्रदर्शित कर सकता है, बच्चों से विभिन्न प्रकार के ईंधनों की सूची बनाने के लिए कह सकता है। तो अगर बच्चों को विभिन्न प्रकार के ईंधन के बारे में परिचित करवाना चाहता है शिक्षक, तो सबसे बेस्ट इनमें से कौन सा ऑप्शन रहेगा? तो फ्रेंड जैसा कि आप देख रहे हो कि उसमें एक ऑप्शन तो ये है कि चार्ट पर ईंधनों के चित्र प्रदर्शित करें। तो चित्र प्रदर्शित करना अच्छा रहता है या वीडियो फिल्म, एक लघु फिल्म दिखाना बेटर रहता है? आप ये सोचिए कि अगर आपको एक कहानी सुनाई जाए, एक मूवी आपको वीडियो के रूप में ना दिखा के चित्रों के द्वारा दिखाई जाए, जैसे कि पहले लोग कॉमिक्स पढ़ते थे, नॉवेल्स पढ़ते थे, तो उसमें ज़्यादा मज़ा आएगा कि अगर आपको, या फिर आपको एक वीडियो दिखाई जाए, उसी कहानी की एक वीडियो दिखाई जाए, ठीक है, करेक्टर्स के साथ, तो उसमें ज़्यादा मज़ा आएगा या ज़्यादा सीखने को मिलेगा। तो जैसा कि आप जानते हैं कि फ्रेंड्स वीडियो और ऑडियो जो इफेक्ट्स होते हैं वो दिमाग पर ज़्यादा दिनों तक प्रभाव रखते हैं और ईजिली हम समझ पाते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स, बाकी के ऑप्शंस को दरकिनार करते हुए एक लघु फ़िल्म दिखाने के साथ खाना पकाने के इस्तेमाल होने वाले संभावित ईंधनों के प्रकार पर बच्चों के साथ चर्चा कर सकता है। तो लघु फ़िल्म दिखाएगा और बीच बीच में पॉज करके उनके बारे में चर्चा करेगा, डिस्कस करेगा। तो यही बेस्ट ऑप्शन होगा ईंधन से परिचित कराने का। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं फ्रेंड्स, थर्टी वन, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में आप बच्चों को चिड़ियाघर ले जाने की योजना बनाते हैं। आप बच्चों को निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि करने की अनुमति देंगे? चिड़ियाघर दिखाने जा रहे हैं आप, ठीक है, उनको योजना क्या बनानी होगी, ठीक है। तो चिड़ियाघर के जानवरों के लिए बहुत सारी खाने की सामग्री ले जा सकते हैं आप, ठीक है। क्या प्लानिंग रहेगी? चिड़ियाघर के विभिन्न जानवर कौन सा भोजन खाते हैं यह पता लगाना। ऑप्शन थ्री है चिड़ियाघर में जिन जानवरों को वे देखेंगे उनकी फोटो एकत्र करना, चिड़ियाघर में उन्होंने जो देखा उसका चित्र बनाना और चित्र बनाने के लिए उनकी ड्राइंग की कॉपी को साथ ले जाना। तो फ्रेंड इसमें हम थोड़ा सा कॉमन सेंस का इस्तेमाल करेंगे। इस बात का बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ने वाला इस क्वेश्चन का आंसर निकालने की आपने पहले पर्यावरण अध्ययन को पढ़ा है, ठीक है, उसके बारे में आपने जाना है। तो अगर आप थोड़ा सा कॉमन सेंस भी इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, तब भी आंसर आ जाएगा। क्योंकि बात हो रही है कि बच्चों को हम चिड़ियाघर दिखाने ले जा रहे हैं, उनमें विभिन्न प्रकार के जीव जंतु होंगे, तो प्रैक्टिकल काम इनमें से कौन सा आपको लग रहा है, ठीक है, हमें ढूंढना है कि कौन सा प्रैक्टिकल काम नहीं है, कौन सा सही काम नहीं है। तो चिड़ियाघर के जानवरों के लिए आप बहुत सारी खाने की चीज़ें ले जा सकते हैं, बिल्कुल बैग में रख के ले जा सकते हैं, ठीक है, ऑप्शन वन करेक्ट है। चिड़ियाघर के विभिन्न जानवर कौन सा भोजन खाते हैं यह पता लगा सकते हैं, आप जान सकते हो, गाइड से जान सकते हो या अपने टीचर से जान सकते हो, ठीक है, खुद भी पता लगा सकते हो। तीसरा, चिड़ियाघर में जिन जानवरों को वे देखेंगे उनकी फोटो एकत्र फोटो एकत्रित कर सकते हैं, ठीक है, आप कहीं से कटिंग कर सकते हो बुक में से या इंटरनेट से डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकलवा सकते हो। लेकिन चिड़ियाघर में उन्होंने जो देखा उसका चित्र बनाने के लिए ड्राइंग बुक की कॉपी साथ ले जाना अपने आप में एक प्रैक्टिकल काम नहीं दिखता, ठीक है, कि ड्राइंग बुक की कॉपी ले जाएँगे और वहाँ बैठ के बच्चे बजाय कि अवलोकन करने के कि कौन सा जानवर कहाँ कैसे रह रहा है, कि हम ड्राइंग एक जानवर को देखेंगे उसकी ड्राइंग बनाने शुरू कर देंगे तो सारा टाइम तो उसी में निकल जाएगा, तो ये प्रैक्टिकल काम नहीं है। तो ऑप्शन फोर जो है हमारा करेक्ट आंसर है कि किस गतिविधि की अनुमति शिक्षक नहीं देगा, तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं फ्रेंड्स, थर्टी टू, पर्यावरण अध्ययन EVS की शिक्षिका वायु प्रकरण को पढ़ाते समय वह प्रदर्शित करना चाहती है कि वायु में भार होता है और वह जगह घेरती है। उसके सहयोगी इस उद्देश्य के लिए उसे निम्नलिखित चार भिन्न गतिविधियाँ सुझाते हैं। तो पहला है, खाली उल्टा बीकर पानी की सतह के ऊपर रखें और उसे नीचे धकेलें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू देखते हैं। ऑप्शन नंबर टू है इसका फ्रेंड, स्ट्रॉ के माध्यम से जूस को खींचना। तीसरा ऑप्शन है गुब्बारे में हवा भरना। चौथा ऑप्शन है दो भरे हुए गुब्बारों को एक छड़ से बांधे तथा साम्यावस्था में ले आए, तब किसी एक गुब्बारे को फोड़ दें।
तो फ्रेंड हमने चारों ऑप्शन पढ़ ली हैं। पहला ऑप्शन था कि आप एक बीकर लोगे, खाली बीकर, और उसको उल्टा करके भरी हुई बाल्टी में पानी की सतह पर ऊपर से अगर दबाव डालोगे तो वो दबाव आपके ऊपर उल्टा दबाव मारेगा, ठीक है। एक्शन का रिएक्शन होगा, यानी आप बीकर को पानी की सतह के ऊपर अगर प्रेस करोगे, ठीक है, तो वो पानी ऊपर से फोर्स मारेगा। क्यों? इसलिए मारेगा क्योंकि बीकर खाली नहीं है। बीकर के अंदर क्या है कि पानी भरा हुआ है। मैं आपको बताता हूँ कि जैसे ही आप बीकर, इस तरह का कोई बीकर, खाली बीकर, आप उसको जो है पानी की सतह के ऊपर किसी बाल्टी में उस पानी के ऊपर दबाव डालोगे तो जो पानी के ऊपर आपने ऐसे दबाव डाला तो पानी आपके ऊपर ऐसे दबाव डालेगा। और वो दबाव इसलिए डालेगा क्योंकि बीच में ये जो एरिया है ये खाली नहीं है, ये दिख रहा है खाली, लेकिन इसके अंदर क्या है, एयर है। तो जब एयर पे पानी प्रेशर मारेगा तो एयर बीकर पे प्रेशर मारेगी और बीकर आपके हाथ पे प्रेशर मारेगा और आपका हाथ इस तरीके से ऊपर की तरफ फोर्स फील करेगा। तो पहला ऑप्शन भी करेक्ट है। दूसरा ऑप्शन स्ट्रॉ के माध्यम से जूस खींचने को, तो ये, ये ऑप्शन, ये जो है एग्जाम्पल ये ठीक नहीं है समझाने के लिए, ये गलत है। तीसरा गुब्बारे में हवा भरना, तो ठीक है गुब्बारे में हवा भरे जाएगी, ठीक है, और वो जगह घेरेगी, तो इससे क्या समझ में, समझ में तो नहीं आया। लेकिन ऑप्शन फोर देखते हैं, दो भरे हुए गुब्बारे एक छड़ से बांधे, ठीक है, दो गुब्बारे ले लिए ऐसे करके, ठीक है, और उन दोनों को हमने छड़ से बाँध दिया इस तरीके से और ज़मीन पर रख दिया। अब आप क्या देखोगे, क्योंकि गुब्बारे भरे हुए हैं, ठीक है, दोनों गुब्बारे, अब ये ज़मीन से उठा हुआ है, ये जो है ये छड़ जो है, अब जैसे ही इस गुब्बारे को आप फोड़ोगे तो फोड़ोगे तो ये हवा निकल जाएगी, और हवा निकल जाएगी तो ये छड़ जो है ऊपर के बजाय अब नीचे की तरफ आ जाएगी, इस तरह से गिर जाएगी। तो इसका मतलब पहले ये जो जगह थी हवा ने घेर रखी थी, और जैसे ही हवा निकली, ठीक है, जगह खाली होगी और ये छड़ नीचे की तरफ आ गई और ये तिरछी होगी। इसका मतलब इससे पता चलता है कि हवा जगह घेरती है, जब जगह घिर रही थी तभी तो ऊपर की तरफ बैलेंस था, अब ये नीचे की तरफ आ गया। तो ऑप्शन वन और फोर करेक्ट आंसर है, ठीक है, तो ऑप्शन टू इसका फाइनल करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षकों को बच्चों के दृष्टिकोण को स्वीकार करना एवं सम्मान देना चाहिए, पहला ऑप्शन ये हुआ। दूसरा ऑप्शन है अभिभावकों के विचार को स्वीकार करना एवं सम्मान देना चाहिए, विशेषतः प्रयोगों पर ध्यान देना चाहिए, विशेषतः पुस्तकों और परीक्षाओं पर ध्यान देना चाहिए। तो फ्रेंड क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का करेक्ट आंसर होगा विशेषतः प्रयोगों पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको बताया कि पर्यावरण शिक्षा जो है अंत्यक्रिया से दी जाने वाली शिक्षा है। जब तक बच्चे अपने आप को पर्यावरण, अपने आसपास की चीज़ों से जुड़ा हुआ महसूस नहीं करेंगे या उनसे वो जानेंगे नहीं, उनके साथ घुलेंगे मिलेंगे नहीं, उनको फील नहीं करेंगे, छू के नहीं देखेंगे, जैसे पत्तों को छू के देखना, ठीक है, पेड़ों को महसूस करना, ठीक है, मिट्टी मिट्टी को छू के महसूस करना, तो प्रयोगों पर आधारित शिक्षा जो होती है वो होती है पर्यावरण अध्ययन शिक्षा। तो ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। बाकी को हम पढ़ने के लिए पढ़ने के लायक भी नहीं समझते हैं, ठीक है। तो ये ये गौण बातें ये भी है, स्वीकार करना चाहिए अभिभावक, ये ये सब, ये नॉन इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो आते हैं थर्टी फोर पे प्रयोग और प्रयोगात्मक कार्य करते हुए श्यामा का निष्पादन कक्षा में सर्वश्रेष्ठ होता है, उसे बहुत सृजनात्मक शिक्षार्थी माना जाता है, इसलिए वह डॉट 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 के द्वारा संकल्पनाओं को सीखती है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर के ऑप्शन पढ़ते हैं। अपसारी चिंतन है उसका, ठीक है, मॉडलिंग, अनुकरण और अभिसारी चिंतन। तो फ्रेंड्स अपसारी और अभिसारी के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। अभिसारी का मतलब होता है कि चिंतन चारों तरफ से आके एक पॉइंट पे रुक गया है, ठीक है। तो ये ये होता है कन्वर्जिंग, ठीक है, कन्वर्ज हो रहा है, यानी चारों तरफ से घूम के एक दिशा में ही चिंतन आदमी कर पा रहा है, ठीक है। और एक होता है अभिसारी, और अभिसारी का मतलब होता है कि एक एक पॉइंट से स्टार्ट होता है चिंतन और चारों दिशाओं में इंसान सोचता है, चिंतन करता है, तो इसे अभिसारी चिंतन कहते हैं। तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर जो है कि वो प्रयोगात्मक चीज़ों में बहुत बेहतर है, बहुत अच्छा परफॉर्म करती है, तो उसका चिंतन जो है वो अपसारी हुआ, एक बिंदु पर नहीं रुकती, वो वो चारों तरफ सोचती है और चारों तरफ अपना दिमाग दौड़ा के, ठीक है, चीज़ों को समझती है। तो करेक्ट आंसर जो होगा इसके लिए वो अपसारी चिंतन होगा, ऑप्शन वन करेक्ट आंसर है थर्टी फोर का। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड थर्टी फाइव पर देखते हैं। रोहन के विद्यालय में एक विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था। इसका आयोजन एक उद्देश्य के साथ किया गया था। आपके विचार से कौन सा उद्देश्य सर्वाधिक उपयुक्त है? पहला ऑप्शन है विद्यालय का नाम प्रसिद्ध करना, अभिभावकों को संतुष्ट करना, विभिन्न व्यवसायों व्यवसायों के लिए विद्यार्थियों को प्रशिक्षित करना, और ऑप्शन फोर रहा शिक्षार्थियों के लिए सृजनात्मक माध्यम उपलब्ध कराना। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख रहे हो कि विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन किया गया है स्कूल में, तो इसका उद्देश्य क्या हो सकता है विज्ञान प्रदर्शनी का? तो विद्यालय का नाम प्रसिद्ध करना, तो ये गौण नॉन इंपॉर्टेंट ये ऑब्जेक्ट है हमारा, ठीक है, तो ये वन ऑप्शन नहीं होगा। ऑप्शन टू पे देखते हैं, इसमें रखा अभिभावक को संतुष्ट करना, ये बेकार की बातें हैं। आगे बढ़ते हैं, थ्री है विभिन्न व्यवसायों के लिए विद्यार्थियों को प्रशिक्षित करना, यहाँ कोई प्रशिक्षण कार्य के लिए विज्ञान प्रदर्शनी नहीं लगती है, ठीक है। तो शिक्षार्थियों के लिए सृजनात्मक माध्यम उपलब्ध करना। तो फ्रेंड्स कभी-कभी आप देखोगे कि क्वेश्चन तो भारी भरकम होते हैं, लेकिन अगर आप उनके ऑप्शंस पर उतरते हो, आप उनको महसूस करते हो कि तो एक आध ऑप्शन ऐसा होता है जिसके अंदर ऐसा वर्ड दिखता है, अगर उसका आपको मीनिंग याद है, जैसे सृजनात्मक यानी क्रिएटिविटी, ठीक है, सृजनात्मक वर्ड ही अपने आप में सारे क्वेश्चन का आंसर अपने आप में समाये हुए है, और इसी वर्ड को देखकर, इसी शब्द को देखकर आप इसका आंसर लगा सकते हो कि विज्ञान अपने आप में क्रिएटिविटी का एक जरिया है, क्रिएटिविटी बढ़ाने का एक जरिया है, सोच को बढ़ाने का जरिया है। तो ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। थर्टी सिक्स पे चलते हैं, पर्यावरण जागरूकता का को किसके द्वारा सृजन किया जा सकता है? पर्यावरण जागरूकता को, तो पहला ऑप्शन है व्याख्यान द्वारा, भाषणबाजी से, क्षेत्रीय भ्रमण, अपने आसपास के जो पर्यावरण से जुड़े स्थान है उनसे अपने आप को जोड़कर वहाँ पर जाकर महसूस कर कर। तीसरा ऑप्शन है समूह वार्तालाप और चौथा ऑप्शन है अध्ययन। तो जैसा कि हमने देखा कि पर्यावरण अध्ययन जो है वो भ्रमण, ठीक है, और पर्यावरण से अपने आप का जुड़ाव, अंत्यक्रिया, उसको महसूस करना, उसको फील करना, उसके बीच में जाना, ठीक है, तो यही सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा। तो इसके लिए क्षेत्रीय भ्रमण का ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर होगा। बाकी ये पढ़ानी और पढ़ाने लिखाने वाली अध्ययन से जुड़ी चीज़ें प्रैक्टिकल नहीं है, प्रैक्टिकल करना पड़ता है पर्यावरण में, ठीक है, प्रकृति से जुड़ना पड़ता है। तो पढ़ते हैं आगे थर्टी सेवन पर चलते हैं। नलिनी कक्षा थर्ड के शिक्षार्थी को जानवर हमारे साथी प्रकरण से परिचित परिचित कराना चाहती है। प्रकरण को और अधिक रोचक तरीके से प्रस्तुत करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति सर्वाधिक उपयुक्त होगी? जानवर हमारे साथी इस प्रकरण को, ठीक है, वो समझाना चाहती है, परिचित कराना चाहती है। तो आगे बढ़ते हैं, ऑप्शंस देखते हैं। शिक्षार्थियों को पाठ्य पुस्तक पे जानवरों के दिए गए चित्रों को देखने के लिए कहना, ठीक है, इस तरह से वो इस प्रकरण को समझाएगी जानवर हमारे साथी होते हैं। चित्र देखने से सिर्फ नहीं, ऑप्शन वन गलत होगा, ठीक है। ऑप्शन टू पर चलते हैं। विभिन्न जानवरों के चित्रों को प्रदर्शित करने वाले चार्ट का प्रयोग करना, चार्टों से प्रयोग करना, विभिन्न जानवरों के चित्रों को सैंपल पर बनाना, जानवरों तथा उनकी उपयोगिताओं पर आधारित फिल्म प्रदर्शित करना। तो मैंने कहा जैसे ही बात वीडियो और फिल्म की आएगी कि चीज़ों को समझना है वीडियो के माध्यम से, ऑडियो विजुअल टीएलएम के माध्यम से, तो वही करेक्ट आंसर होगा, वो ही बेस्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। ऑप्शन तो तीनों ऊपर के भी हो सकते हैं, लेकिन बेस्ट कौन सा है? ऑप्शन नंबर फोर, क्योंकि इसमें फिल्म की बात की गई है कि चलचित्र के माध्यम से, वीडियोस के माध्यम से समझाना ज़्यादा आसान रहता है किसी भी प्रकरण को। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, तो देखते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, कक्षा फोर के शिक्षार्थियों को हवा सब जगह है, यानी एयर इज एवरीवेयर का प्रकरण पढ़ाते समय गीतिका निम्नलिखित गतिविधियों को करने की योजना बनाती है। पहला है प्रकरण से संबंधित प्रश्न पूछना, एक आम बात है, खास बात क्या है इसमें। ऑप्शन टू देखते हैं, शिक्षार्थियों को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाना, ठीक है, हवा सब जगह है ये समझाने के लिए क्षेत्र भ्रमण पर ले जाना। ऑप्शन थ्री है विशिष्ट उदाहरणों से संकल्पना की व्याख्या, यानी उदाहरण देते हुए चीजों को समझाना। ऑप्शन फोर है संकल्पना को समझाने के लिए मल्टीमीडिया कैप्सूल का उपयोग करना। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख रहे हो कि मैंने अभी बताया कि पर्यावरण से जुड़ा कोई भी अगर कंसेप्ट समझना है, ठीक है, तो उसके लिए क्षेत्रीय भ्रमण पर्यावरण के बीच में, ठीक है, जाना ही सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है। तो ऑप्शन टू इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर है। और ये किसमें है ये देखते हैं, तो ये है केवल दो ऑप्शन टू में, ठीक है, क्योंकि थ्री और फोर को सेलेक्ट करोगे तो बाबूजी टू गलत हो जाएगा, ठीक है, तो ये ऑप्शन ऐसे भी नहीं होगा। और केवल एक को सेलेक्ट करोगे तो भी दो रह जाएगा, तो ये भी गलत होगा। और ये बात तो बिल्कुल ही गलत है कि इनमें से कोई नहीं है, तो हम देखेंगे केवल टू, इसका सही मैच मिल रहा है। आगे बढ़ते हैं, थर्टी नाइन पर चलते हैं। कक्षा फिफ्थ की EVS की पाठ्य पुस्तक के किसी पाठ में सोचिए और चर्चा कीजिए भाग में नीचे दिया गया है कथन लिखा है।
तो EVS की पाठ्य पुस्तक है, सोचिए और चर्चा कीजिएगा, कोई टॉपिक है, ठीक है, उसको, उसके बारे में हमें बताया गया है। यदि आपके गांव तथा शहर में सप्ताह तक पेट्रोल अथवा डीजल न हो तो क्या होगा, ठीक है, ये आपको सोचना है और महसूस करना है और इस पर चर्चा करनी है। छात्रों को तेल के न्याय संगत उपयोग के बारे में संवेदनशील, संवेदनशील बनाना, ठीक है, छात्रों को पेट्रोल और डीजल के स्रोतों के बारे में मूल्यांकन करने के लिए बारे में बताना, वास्तविक जीवन की चिंता को समझने हेतु कल्पना और सोचने विचारने की कुशलता को बढ़ावा देना, पेट्रोल और डीजल की कमी के बारे में जागृति उत्पन्न करना। तो फ्रेंड्स, पाठ्य पुस्तक में जो लिखा है सोचिए और चर्चा कीजिए, इनमें से आपको कौन सा करेक्ट लग रहा है कि कौन सा ऑब्जेक्टिव पूरा होगा इससे। तो जैसा कि हम जानते हैं कि वास्तविक जीवन की चिंता को समझने हेतु कल्पना और सोचने विचारने की कुशलता बढ़ावा देने के लिए इसका राइट ऑप्शन हमें लग रहा है, क्योंकि यहाँ कक्षा पाँच के बच्चों को पेट्रोल डीजल के दाम से कोई मतलब होने वाला है नहीं। तो क्योंकि वो कह रहा है सोचिए और चर्चा कीजिए, और क्या चर्चा करने के लिए कह रहा है कि यदि आपके गांव तथा शहर में सप्ताह तक पेट्रोल अथवा डीजल ना हो, तो डीजल ना हो सप्ताह तक, तो इस बात पे फोकस किया गया है। तो वो आपसे ये सोचने के लिए कह रहे हैं कि अगर नहीं होगा तो कितनी दिक्कतें आएंगी, ठीक है, प्रॉब्लम खड़ी हो जाएंगी कि आप बाइक, मोटरसाइकिल, आप बस में नहीं जा पाओगे, ठीक है, और जैसे कि बहुत सारे और कार्य होते हैं वो नहीं कर पाओगे। तो चिंता इस बात की करनी है कि क्या होगा, ठीक है। तो पेट्रोल डीजल के दाम से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तेल के न्याय संगत उपयोग के बारे में भी आ, ये ऑप्शन भी छात्रों को तेल के न्याय संगत उपयोग के बारे में संवेदनशील बनाना भी, ये भी एक करेक्ट आंसर मुझे लग रहा है। दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं, छात्रों को पेट्रोल और डीजल के स्रोतों के बारे में, ये तो बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो ये बिल्कुल ऑप्शन थ्री देखते हैं, वास्तविक जीवन की चिंताओं को समझने हेतु कल्पना और सोचने विचारने की कुशलता को बढ़ावा देना, तो ये आंसर करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। पेट्रोल और डीजल की कमी के बारे में जागृति उत्पन्न करना, ये ऑब्जेक्टिव नहीं है। छात्रों को तेल के न्याय संगत उपयोग के बारे में संवेदनशील बनाना, तो इसमें कहीं ये ऑप्शन तो सही है, ये भी सही है, लेकिन एग्जैक्ट आंसर ये है कि ये जो प्रकरण दिया गया है वो पहला ऑब्जेक्टिव उसका ये है कि चिंतन प्रक्रियाओं के बारे में कल्पना करने और सोचने विचारने की कुशलता को बढ़ाने के लिए ये प्रकरण इस बारे में दिया गया है। तो करेक्ट आंसर, फाइनल आंसर ये होगा। ऑप्शन ये सही है, ये भी सही है, छात्रों को तेल के न्याय संगत उपयोग के बारे में संवेदनशील कराना, लेकिन ये जो संवेदनशील बच्चे बनेंगे वो कक्षा पाँच के बच्चे को, कक्षा पाँच के बच्चों को संवेदनशील बनाने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि जब बच्चा बड़ा होता है छठी सातवीं आठवीं उस चीज़ों को ज़्यादा रिलेट करता है, कोरिलेट करता है, तो वहाँ तो ये पॉइंट बिल्कुल वैलिड बैठता, आंसर ये नहीं होगा, यहाँ आंसर तो थ्री होगा, लेकिन बात ये भी सही है, लेकिन आंसर हमारा थ्री ही करेक्ट होगा, क्योंकि मेन मुद्दा जो है, मेन मोटिव जो है, सोचिए और चर्चा कीजिए के, के, के बारे में है, तो इस बात को बढ़ावा देने का जो काम होगा, ठीक है, वो ऑप्शन थ्री से होगा। ऑप्शन थ्री यहाँ परफेक्ट आंसर है, तो उसी को चुनेंगे, क्योंकि इसमें ये तो है नहीं कि पहला और तीसरा दोनों वो ऑप्शन नहीं है, तो सबसे बेस्ट जो होगा वही हमारा आंसर होगा ऑप्शन थ्री। आगे बढ़ते हैं फोर्टी पे। शालिनी ने कक्षा फोर्थ के विद्यार्थियों को विज्ञान केंद्र दिखाने के लिए शैक्षणिक भ्रमण की योजना बनाई। नीचे दिया गया कौन सा सामान्य निर्देश भ्रमण के लिए अप्रासंगिक है?
तो देखते हैं ऑप्शन वन, प्रदर्शन के समय अपनी शंकाओं के विषय में प्रश्न पूछना। ऑप्शन टू है अपना दिन भर का पूरा बस्ता लेकर आना। तीसरा है बिना मुझे सूचित किए कहीं न जाना। ऑप्शन फोर, आप अपने साथ पेन और नोटपैड ले जाना। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आंसर आपको पता चल गया होगा कि कौन सा नॉन इंपॉर्टेंट काम है जो टीचर किसी स्टूडेंट से कहेगा, ठीक है, शैक्षणिक भ्रमण की योजना के दौरान कि भैया अपना दिन भर का बस्ता उठाकर लेके आओ। ये ये कोई ये कोई बात ही नहीं है, ये ये, ये कहने का कोई मतलब नहीं है बस्ता उठा के लाने से। तो प्रदर्शन प्रदर्शन के समय अपनी शंकाओं के विषय में प्रश्न पूछेंगे, शिक्षक ये बात बताएगा अपने स्टूडेंट्स को, बिना मुझे सूचित कहीं नहीं जाना, ये भी बात बताने लायक है। अपने साथ पेन और नोटपैड लाना, चीज़ों को अवलोकन करेंगे तो वहाँ नोट डाउन भी बहुत सारी चीज़ें करेंगे। तो नॉन इंपॉर्टेंट बात जो वो कह सकता है वो है अपना दिन भर का पूरा बस्ता लेकर आना, ये गलत बात है। आगे बढ़ते हैं फोर्टी वन पर, पर्यावरण अध्ययन में शैक्षणिक भ्रमण का मूल उद्देश्य निम्न में से कौन सा है? पहला ऑप्शन है बच्चों की ऊर्जा को विकसित करना, छात्रों के लिए प्रत्यक्ष अनुभव, सामाजिकरण को बढ़ावा देना, और फोर्थ है टीम भावना को बढ़ाना। तो 41 का करेक्ट आंसर जैसा कि आप देख देखोगे, समझोगे कि पर्यावरण अध्ययन में हम शैक्षणिक भ्रमण करते हैं और शैक्षणिक भ्रमण का मुख्य उद्देश्य क्या होगा, प्रत्यक्ष अनुभव करना। जब आदमी शैक्षणिक भ्रमण पर जाएगा तो चीज़ों को देखने ही जाएगा, ठीक है, तो प्रत्यक्ष रूप से अनुभव करना यहाँ करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो वन, थ्री और फोर में थोड़ा थोड़ा सही आपको लग रहा होगा, लेकिन best option, best best answer जो होगा वो प्रत्यक्ष अनुभव होता है शैक्षणिक भ्रमण से। रट लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए, ये चीज़ें जुड़ी हैं, पर्यावरण अध्ययन जुड़ा है, शैक्षणिक भ्रमण जुड़ा है, और तीसरी चीज़ से जुड़ी है प्रत्यक्ष अनुभव। इन तीनों पॉइंट को दिमाग में रखिए, कोरिलेट करिए, इनको रट्टा मारिए दिमाग में, एक इमेज क्रिएट करिए, ये तीनों जुड़े हैं, इनसे प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड देखते हैं, पहला ऑप्शन देखते हैं, विद्यार्थियों से प्राप्त सूचनाएं पाठ्यक्रम पूरा करेंगी। ये चीज़ ज़्यादा बेटर है समझाने के लिए कि भाई आप जो छुट्टियों में करके आए हो वो मुझे बताओ, ठीक है। तो शिक्षक क्या जानना चाह रहा है, वो ये बताना चाह रहा है कि इससे पाठ्यक्रम पूरा होगा, ये गलत आंसर है। आगे बढ़ते हैं, जिज्ञासु बच्चे राष्ट्र निर्माण के लिए आवश्यक है। जिज्ञासु बच्चे राष्ट्र निर्माण के लिए तो आवश्यक हो सकते हैं, लेकिन यहाँ बात हो रही है गर्मियों की छुट्टी के भ्रमण की, तो इसमें राष्ट्र निर्माण की बात कहाँ से आ गई, ठीक है। तो गर्मियों की छुट्टियों में लोग कहाँ, बच्चे कहाँ घूम के आए, वो अपना अनुभव शेयर करेंगे, ठीक है, उनसे उनके दिमाग का विकास होगा, रचनात्मकता बढ़ेगी। तो ऑप्शन टू भी गलत है। आगे बढ़ते हैं, विद्यार्थियों के अनुभव ज्ञान रचना का आधार है। तो विद्यार्थियों के जो अनुभव होते हैं उनके ज्ञान का आधार होते हैं। बच्चा या कोई इंसान भी किसी बात को अनुभव करेगा तो वो उसकी ज्ञान को बढ़ाएगा, ठीक है, उसके ज्ञान में वृद्धि करेगा और वो आगे उसके काम आएगी। तो ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। फोर्थ भी देख ही लेते हैं, जरूरत तो है नहीं। आगे बढ़ते हैं, वह अपना समय बिताना चाहता है, कितना नॉन इंपॉर्टेंट आंसर है, तो देखते ही साथ cut, option number three correct. आगे बढ़ते हैं, फोर्टी फोर्टी थ्री पर चलते हैं फ्रेंड्स। फोर्टी थ्री क्या कहता है? जीव जंतुओं पर आधारित पाठ को पढ़ाने के बाद शीतल कक्षा चार के शिक्षार्थियों के लिए चिड़ियाघर के भ्रमण का आयोजन करती है। यह डॉट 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 में डॉट शिक्षार्थियों की मदद करेगा कि अगर शीतल कह रही है कि कक्षा चार के बच्चों को चिड़ियाघर भ्रमण कराना चाहती है वो, तो इसका उद्देश्य क्या होगा, किस बात में मदद करेगा? जीव जंतु संरक्षण के कौशलों के विकास, ऑप्शन टू है दैनिक समय सारणी की चर्चा में बदलाव, कक्षा कक्षीय अधिगम को वास्तविक जीवन की परिस्थितियों के साथ जोड़ने का। तो जैसा कि आप थर्ड जैसे ही घुसे आप, आपको फील आ जाएगा क्वेश्चन करते करते आप इतने सारे क्वेश्चन अब इनको कर चुके हो। अगर किसी ने पर्यावरण अध्ययन से जुड़े क्वेश्चन पहले नहीं पढ़े होंगे और इस वीडियो को देख रहा है, समझ रहा है, क्वेश्चंस को अंदर महसूस कर रहा है कि किस बात पर जोर दिया गया है, पर्यावरण अध्ययन यानी प्रत्यक्ष अनुभव और शैक्षणिक भ्रमण, ये तीनों बातें साथ में जुड़ के चल रही हैं, हर क्वेश्चन में ये अप्लाई हो रहा है। तो देखिए कक्षा कक्षा अधिगम जो आपने कक्षा में चीज़ें सीखी, बातें सीखी, जैसे मान लिया हमने किसी टीचर ने हमें बताया कि हमें विभिन्न जानवरों के बारे में बताया, शेर, चीते, ठीक है, ऊँट, ठीक है, और विभिन्न तरह के जो है जानवर उनके बारे में हमें बताया। अब अगर उस ज्ञान को हम अनुभव करना चाहते हैं और अपने दिमाग में, मस्तिष्क में परमानेंट करना चाहते हैं, तो अगर हमें वो मान लिया शेर हमें बता रही है कि टीचर ने बताया कि भाई शेर इतना बड़ा होता है, उसकी एक पूंछ होती है, वो इतना शक्तिशाली होता है, उसका जबड़ा इतना होता है, उसके गले में बाल होते हैं, यानी जो बब्बर शेर होते हैं। तो अगर एक चीज़ तो किताबी ज्ञान दे दिया, किताब में चित्र दिखा दिया, और दूसरा है कि अगर सामने शेर आ जाए तो चीज़ का अनुभव एकदम अलग होगा ना, ठीक है। तो ऑप्शन थ्री इसका वास्तविक जीवन की परिस्थितियों के साथ जोड़ना करेक्ट आंसर है, शैक्षणिक भ्रमण से जुड़ा हुआ। बार बार यही चीज़ आपके दिमाग में बैठ जानी चाहिए, ठीक है। ऑप्शन क्वेश्चन फोर्टी फोर पर चलते हैं। कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक के एक पाठ में सर्वेक्षण और लेखन पर एक भाग का मुख्य उद्देश्य है। पहला ऑप्शन है शिक्षार्थियों की सामान्य जानकारी का आकलन करना। दूसरा ऑप्शन है शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना कि वो चीज़ों को खोजें और सीखें। तीसरा ऑप्शन है विषय की आधारभूत अवधारणा को सीखने में शिक्षार्थियों की मदद करना। फोर्थ ऑप्शन है शिक्षार्थियों के व्यवहारिक कौशलों में सुधार करना। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं, सर्वेक्षण और लेखन के माध्यम से शिक्षार्थियों को जो है खोजने व सीखने के व्यापक अवसर मिलते हैं। तो इसके माध्यम से जो छात्र हैं वो नई नई जानकारी इकट्ठी करते हैं, एकत्र करते हैं, नवीन तथ्य इकट्ठे करते हैं। तो इससे एक व्यवहारिक शिक्षण का माध्यम बनता है। तो इसे एक व्यवहारिक शिक्षण का माध्यम भी हम कह सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थ्री, विषय की आधारभूत अवधारणाओं को सीखने में शिक्षार्थियों की मदद करना, ठीक है, सर्वेक्षण और लेखक। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 45 पे। आपके प्रधानाचार्य ने आपको कहा कि कक्षा पाँच के विद्यार्थियों को शैक्षिक अवलोकन यात्रा के लिए ले जाएँ। इस अवलोकन यात्रा को सार्थक बनाने के लिए आप अपनी योजना में क्या सम्मिलित करेंगी? पहला ऑप्शन है क्रियाकलापों की एक स्त्री स्त्रीकृत शीट उस स्थान के बारे में तैयार करना और प्रमाणिक और तथा सार्थक अध्ययन के लिए उसे विद्यार्थियों के साथ यात्रा से पूर्व साझा करना।
ऑप्शन टू है जहाँ जाना हो उसके बारे में जानकारी प्राप्त करने और पढ़ने के लिए विद्यार्थियों को कहना। ऑप्शन थ्री आनंद के लिए पर्याप्त भोजन और खेती को साथ ले जाना। आनंद के लिए पर्याप्त भोजन और खेती को साथ ले जाना। ये ये ऑप्शन तो कुछ गड़बड़ है, खेती का मतलब क्या देखते आगे, यह सुनिश्चित करना कि विद्यार्थी अनुशासित रहे और उस स्थान पर शांतिपूर्वक अवलोकन करे। तो फ्रेंड क्वेश्चन नंबर 45 का ऑप्शन नंबर वन देखिए। तो फ्रेंड देखिए कि ऑप्शन नंबर वन अपने आप में बहुत बड़ा ब्रॉड आस्पेक्ट कंसेप्ट लिए हुए है कि क्रियाकलापों की एक स्तरीकृत शीट वो बनाएगी। तो क्या क्या काम वहाँ जाकर शैक्षणिक भ्रमण के अवलोकन के दौरान बच्चों को करने चाहिए, टीचर को करने चाहिए, तो उसकी एक शीट एक पहले से ही प्री प्लान्ड स्ट्रक्चर होना चाहिए। ये बिल्कुल बात सही है। उस स्थान के बारे में तैयार करना पड़ेगा कि उस स्थान के बारे में जानकारी इकट्ठा करेंगे, ठीक है, किस तरह से जाना है, बस से जाना है, कार से जाना है, कितनी दूर पैदल जाना है, कितनी दूर कच्चा रास्ता है, ठीक है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है। दूसरा है करना और प्रामाणिक तथा सार्थक अध्ययन के लिए उस विद्यार्थियों के साथ यात्रा से पूर्व साझा करना। तो मतलब बात वही है कि बच्चों के साथ शिक्षक साझा करेंगे कि हमारा क्या प्लान होने वाला है, कैसे, कहाँ, कितना आना है, जाना है, क्या चीज़ें, ठीक है। तो ऑप्शन वन अपने आप में एक बड़ी बात है जो सारी चीज़ें अंदर लिए हुए है, जैसे जहाँ जाना हो उसके बारे में जानकारी प्राप्त करने और पढ़ने के लिए विद्यार्थियों को कहना, ठीक है। तो ये भी थोड़ा थोड़ा सही है और ये थोड़ी थोड़ी सही बात पहले से ही इसी के अंदर है, बड़े ऑप्शन के अंदर। आनंद के लिए ये तो बिल्कुल गलत है। यह सुनिश्चित करने के करना कि विद्यार्थी अनुशासित रहें और उस स्थान पर शांतिपूर्वक अवलोकन करें, तो ये तो एक आम बात भी है। अगर शैक्षणिक भ्रमण पर नहीं जाएँगे तब भी अनुशासित रहना बच्चों के लिए और शांतिपूर्वक चीज़ों को देखना ज़रूरी है। तो ये भी इसी के अंदर अगर थोड़ा बहुत आपको लगता है कि ये भी सही है तो वो पार्ट भी इसी के अंदर आ जाता है। तो ऑप्शन ऑप्शन वन अपने आप में परफेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, फोर्टी सिक्स देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए उपकरण और तकनीकें हैं। तो पर्यावरण अध्ययन से जुड़ी चीज़ें देखते हैं, कौन सी तकनीकें, कौन से उपकरण इसमें काम आने वाले हैं। पहला ऑप्शन है परियोजना कार्य और दूसरा ऑप्शन है क्षेत्र भ्रमण, तीसरा है जर्नल लिखना, विचार मानचित्रण करना। तो फ्रेंड 46 का जो करेक्ट आंसर होगा, आपको पता है कि जर्नल लिखना और विचार मानचित्रण करना, जर्नल लिखना तो अपने आप में वैसे ही गलत हो गया, ठीक है। तो इसमें आप देखोगे कि विचार मानचित्रण वाला ऑप्शन गलत होगा, सिर्फ इसी से कुछ काम थोड़ी चलना है, तो केवल फोर वाला आंसर गलत। अब बात करोगे जर्नल लिखने की, तो जर्नल लिखने थोड़ी वहाँ प्राथमिक स्तर पर ये काम थोड़ी होता है प्राथमिक स्तर पर जर्नल लिखना, तो ऑप्शन थ्री जिसमें आएगा वो गलत होगा, तो ऑप्शन वन गलत हो गया। अब बात आती है परियोजना कार्य और क्षेत्र भ्रमण, तो क्षेत्र भ्रमण तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है, और ये ऑप्शन नंबर टू किसमें आ रहा है, इसमें तो ये करेक्ट होगा। उपरोक्त सभी इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि ये दोनों गलत हो गए, तो ये तो ऑप्शन थ्री होगा करेक्ट आंसर। तो फ्रेंड्स आप देख लीजिए कि क्वेश्चन किसी भी टॉपिक से हो, अगर आपको आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करने हैं जिनमें से एक आंसर ये भी हो सकता है, इनमें से सभी या एक या दो, तो इस तरह के क्वेश्चंस में आप सबसे पहले सेलेक्ट तो करोगे, अगर आपको परफेक्ट आंसर मिल गया तो अपना करेक्ट आंसर एकदम परफेक्ट आंसर जो उसको क्लिक कर दो, आंसर मिल जाएगा। लेकिन कभी-कभी ये होगा कि दो या तीन ऑप्शन आपको सही लग रहे होंगे, आसपास सही के आसपास लग रहे होंगे, तो उनमें से आपको करना क्या होगा कि जो गलत होंगे उनको रिजेक्ट करना होगा और अपने आप में जो बच जाएगा वही परफेक्ट और सेलेक्टेड आंसर होगा, ठीक है। तो इस टेक्निक को भी आप इस्तेमाल करोगे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फ्रेंड्स, फोर्टी सिक्स के बाद चलते हैं फोर्टी सेवन क्या कहता है देखते हैं। फ्रेंड क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और I hope कि आप बोर नहीं हो रहे होंगे। आप बोर होना भी नहीं है, अगर कोई बीच में वीडियो छोड़ के जाता है तो अपना ही नुकसान करेगा। मेरा काम है आपको बताना कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं। तो CTET का सिलेबस और CTET से जुड़े हुए जो मुख्य बिंदु हैं वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं सारे स्टेट के एग्जाम में जो टेट होने वाले हैं। तो सरकारें बदलती हैं और पैटर्न भी बदलते हैं। तो कभी-कभी होता यह है कि अभी तक लास्ट ईयर के जो टेट एग्जाम्स हुए हैं उनमें जो CTET या सेंट्रल गवर्नमेंट की एनसीटी की जो गाइडलाइंस है UPTET का सिलेबस और एग्जाम पेपर बनाने में वो बिल्कुल भी फॉलो नहीं की जाती। UPTET में तो अधिकतर ये देखा गया है कि इस जो कंसेप्ट होता है कि पंद्रह क्वेश्चन पेडागोजी के होते हैं और पंद्रह क्वेश्चन जो है संज्ञानात्मक होते हैं, यानी कॉग्निटिव होते हैं, नॉलेज से बेस्ड होते हैं, जानकारी से जुड़े होते हैं, तो उनको बिल्कुल भी फॉलो नहीं किया जाता कि उठा के सारे जो है कॉग्निटिव यानी संज्ञानात्मक वाले क्वेश्चन डाल देते हैं कि रटने वाली चीज़ें। तो जिसमें समझ अब समझ की अवधारणा बने वो क्वेश्चन CTET में आते हैं। तो आपको ये नहीं पता कि ये सरकार, ठीक है, और इस टेट में किस तरह का पैटर्न आने वाला है। तो एनसीटी का जो पैटर्न है, स्टैंडर्ड पैटर्न है, आप उसी को फॉलो करते हुए दे रखा है, सिलेबस दिया दिया हुआ है UPTET ने, जो UPTET का जो सिलेबस आया हुआ है, लेकिन फ्रेंड्स भरोसा कुछ नहीं है कि सिलेबस क्या है, क्वेश्चन क्या है, कौन सा क्या पैटर्न फॉलो जाए। आपको हर तरीके से तैयार रहना है। तो इसलिए आपको ये क्वेश्चन भी पढ़ने ही चाहिए, क्योंकि एक क्वेश्चन भी आपको इन या आउट करा देगा शिक्षक भर्ती से, ठीक है। तो हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हर टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पढ़ते रहिए फ्रेंड्स। देखते हैं लास्ट क्वेश्चन, हम लास्ट से ऑलमोस्ट लास्ट के करीब पहुंच गए हैं। देखते हैं महेश कक्षा फोर्थ के शिक्षक हैं, वे वृक्ष संरक्षण की अवधारणा पर शिक्षार्थियों को संवेदनशील बनाने के लिए योजना बनाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक गतिविधि उस उद्देश्य के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो क्या वृक्ष संरक्षण हमारा मुख्य पॉइंट है, इसके इर्द गिर्द सोचते हैं हम ऑप्शंस में से। तो पहला है वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन करना, ये भी ठीक ठाक है अपने आप में। एक पौधे को अपनाने और उसका पोषण करने के लिए प्रत्येक शिक्षार्थी को अभिप्रेरित करना, ऑप्शन थ्री है। पोस्टर प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए शिक्षार्थियों को प्रोत्साहित करना, ऑप्शन फोर है। समूह चर्चा के लिए शिक्षार्थियों को शिक्षार्थियों के समूह बनाना। तो फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर आपको खुद समझ में आ गया होगा कि वाद विवाद प्रतियोगिता करने से, ठीक है, पर वृक्ष संरक्षण का कंसेप्ट अंदर घुसने वाला नहीं है, ये संवेदनशील मुद्दा है। तो ऑप्शन टू इसका देखिए, एक पौधे को अपनाने और उसका पोषण करने के लिए प्रत्येक शिक्षार्थी को आप अगर अभिप्रेरित करोगे, बजाय कि कागजी शेयर बनाने के, कागजी वृक्ष संरक्षण करवाने के, आप प्रैक्टिकल लाइफ में उनको एक पौधा दे दीजिए और कहिए कि आप इसका ख्याल रखोगे और उनसे प्रेरणा लोगे कि किस तरीके से वो जीवन में जब इस चीज़ के, इस बात को समझेंगे तो बड़े होकर भी वो इस बात को फॉलो करेंगे कि वृक्ष संरक्षण अपने आप में कितना इंपॉर्टेंट मुद्दा है, ठीक है। तो ऑप्शन टू करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं फोर्टी एट पर।
पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण अधिगम में सर्वेक्षण का उद्देश्य निम्न में से कौन सा है? समुदाय के साथ अंत्यक्रिया का अवसर प्रदान करना, बच्चों को विभिन्न लोगों के प्रति संवेदनशील बनाना, सूचना को प्रत्यक्ष प्राप्त करने का अवसर प्रदान करना, आकलन के एक अवसर के रूप में इसका उपयोग करना। उपरोक्त में से कौन सा सही है? तो देखते हैं फ्रेंड्स, पहला ऑप्शन है पहला और चौथा, दूसरा, तीसरा और चौथा, पहला, दूसरा और तीसरा। तो ऑप्शन देख लेते हैं एक बार। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण अधिगम में सर्वेक्षण का समुदाय के साथ अंत्यक्रिया करना, बिल्कुल समुदाय यानी पर्यावरण के साथ अंत्यक्रिया करना, ये तो मेन ऑब्जेक्टिव है। दूसरा है बच्चों को विभिन्न लोगों के प्रति संवेदनशील बनाना, लोगों की बजाय यहाँ प्रकृति से जुड़े वो भी पर्यावरण का हिस्सा है, तो ऑप्शन टू भी करेक्ट ही है। तीसरा है सूचना को प्रत्यक्ष प्राप्त करने का अवसर देना, यानी कोई सूचना आपको पेपर पेन पे दिखाई जा रही है, चित्र में दिखाई जा रही है और वो आपको वो सूचना आपको प्रत्यक्ष देखने को मिल जाए तो दिमाग में ज़्यादा दिनों तक बनी रहेगी। तो पहला, दूसरा और तीसरा करेक्ट आंसर है, ऑप्शन थ्री इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी नाइन पर चलते हैं। फोर्टी नाइन कहता है, अच्छा इससे पहले ये पढ़ लेते हैं, निर्देश दे रखे हैं। शिक्षक द्वारा प्रदर्शित एक कटोरे में पानी उबालने और उसका वाष्पीकरण हो जाने के प्रयोग को देखने के बाद सात आठ वर्ष के बच्चों द्वारा दिए गए उत्तर इस प्रकार हैं। एक कटोरे में पानी लिया, उबाला, उसका वाष्पीकरण दिखाया, ठीक है, सात आठ वर्ष के बच्चे हैं, ठीक है, क्या सोचेंगे? पानी गुम हो गया, कटोरे ने पानी सोख लिया, आग ने पानी पी लिया, भगवान ने पानी पी लिया। तो क्वेश्चन देखते हैं, ये उत्तर बच्चों और उनके विचारों के बारे में क्या बताते हैं, इस तरह के अच्छा उत्तर दिए गए हैं, ठीक है। तो एक ने कहा कि पानी गुम हो गया, तीसरे ने, दूसरे ने कहा कटोरे ने पानी सोख लिया, आग ने पानी पी लिया, भगवान ने पानी पी लिया। तो 49 देखते हैं, पहला ऑप्शन बाष्पीकरण के बारे में बच्चों के विकल्पी विचार, ये उत्तर बच्चों और उनके विचारों के बारे में क्या बताते हैं। ये उत्तर बच्चों और उनके विचारों के बारे में कि बाष्प बाष्पीकरण के बारे में बच्चों के विकल्पीय विचार हैं। बच्चों को उत्तर तर्कसंगत नहीं है, बच्चों की सोच गलत है, बच्चे अच्छा अवलोकन नहीं कर पाते हैं। तो बात हो रही है बच्चों की, तो बच्चों बच्चे एक अच्छा अवलोकन नहीं कर पाते, ये थोड़ा निगेटिव सेंस में चला गया, अवलोकन नहीं कर पाते, अवलोकन तो कर रहे हैं, कुछ तो फील कर रहे हैं, वो भी अवलोकन ही है कि गलत है या सही है साइंस के फैक्ट के अनुसार, लेकिन अवलोकन तो कर रहे हैं। तो ये option three, option four correct, sorry incorrect होगा ऑप्शन फोर। बच्चों की सोच गलत है, ठीक है, तो सोच गलत नहीं है क्योंकि वो तो बच्चे तो अपने हिसाब से ही सोच रहे हैं, सही गलत सोच का कोई मतलब नहीं है। बच्चों को, बच्चों का उत्तर जो है तर्क संगत नहीं है, तो वो अपने हिसाब से तर्क सोच रहे हैं ना, उनकी एज के हिसाब से वो तर्क लगा रहे हैं, तो तर्क संगत उनके हिसाब से तो है, ठीक है। तो ऑप्शन वन देखिए, बाष्पीकरण के बारे में बच्चों के ये विकल्पीय विचार हैं कि बच्चों ने बाष्पीकरण को देखा, जिसको जो लगा उसने अपने विकल्प बता दिए, तो ऑप्शन इसका वन करेक्ट आंसर होगा। शिक्षक को इन उत्तरों का सामना किस प्रकार करना चाहिए? बच्चों को बता दें कि वह गलत है। जल चक्र को एक मानक चार्ट प्रदर्शित करें, वाष्पीकरण की परिभाषा दें और बच्चों को उसे याद रखने के लिए कहें। ऑप्शन फोर है, उनके विचारों तक पुनः पहुंचने के लिए एक चर्चा प्रारंभ करें। तो फ्रेंड्स पहला ऑप्शन बिल्कुल सही लग रहा है, बच्चों को बता दें कि वो गलत है और सीधे बताएं कि वो गलत है, ठीक है। तो ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर होगा। तो आगे देखते हैं। हाँ तो ये फाइनली हमने क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं, तो ये ठीक ठाक क्वेश्चन थे। I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको कुछ कमी अच्छा ही लगती है तो कमेंट बॉक्स में ना लिखना बोलें और चैनल से जुड़े रहिए फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।